मुझे जी नमश्कार स्वागत अब करकर में सबसे बहुता निफ्टी को लेकर अपनी रहनीती बताइए आप आज इस तरह से उपर से मुनाफ़र वसूली हुई क्या ये चिंता का संकेत है या फिर अभी वेट करें कुछ और तेजी की उम्मीद बाखी बजार में गुझे जिस तरह से आज मार्केट में सेल आफ देखने को मिला आज ऊपर से प्रॉफिट बोगिंग नजर आई है और सबसे चीजी निफ्टी में उतनी करेक्शन नहीं देखने को मिली अगर हम स्टॉक्स की बात करते हैं तो सारे स्टॉक्स में अच्छा करेक्शन देखने क खो सकती है तो कल कोई भी अगर चुटा मुटा भी बाउन्स बैए मिनिफ्टी में देखने को मिलता है एक सैलिंग अपॉर्चनिटी 11,200 के टार्गेट के लिए स्टॉप लॉस होगा 11,400 का चले 11,200 का टार्गेट 11,400 स्टॉप लॉस से मुदिजी ने आपको राय दी है थोड़ी सी पॉफिट टिकिंग और यहां पर देखने को मिल सकती है कॉशिस लेकर रहकर अपनी रेनीती को आप बनाएं अब स्वाल जो आपका सिलसला शुरू करते हैं तमाम तरीके आपकी स्क्रीन पे चली रहे होंगे आप सोशल मीडिया के जरीए भी हमारा इस्सा बन सकते हैं और सवाल आप डार्गेट ली भी हमसे पूछ सकते हैं शर्मीला आचार है शर्मीला जी नमस्कार शर्मीला जी आप सुनपा रही है हाँ जी सुनपा रही है क्या सवाल आपका बताईए जो मैंने बाड़ा सो सत्तर के भाव में लिया था एट मेको हलो क्तिक्ना समय आप दे सकते हैं हलो कितना टाइम विया आप लिए जाया था है उसमें प्लाफित बुक कर डेना चाहिए या क्या करना चाहिए ओके ओके मुदिद जी, IRCTC, OFS की बज बजार में क्रीट हो चुकी है, 1270 पर नहीं खरदारी है, फिलाल तो मुनाफ़ा है, एक सोनौर परशियर का नई ट्रेंज के आने से इसके लिए ट्रिगर भी बनेगा, क्या किया जाए, लेकर निकल जाए, फिर बढ़ी रहें सब्सक्राइब करने की सला देंगे, इस टॉक के स्ट्रक्चर की बात करते हैं, इस काउंटर में तीजी बनी और लास्त तीन महिने से ये काउंटर ये कंसॉलिडेशन में ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है, लोवर सैट में 1330 के पास इस काउंटर में सपूर्ट देखना को म इस टॉक में 1460 की हाई बनाया है, और वहां से कुछ सप्लाइदेखने को मिली है, अभी जिस तरह के स्ट्रक्चर बने हुए है, इस काउंटर में 1330 के स्टॉप लोज के साथ होल्ड देंगे, बांस बग में पहला टार्गेट 1460 का होगा, 1460 अपकी बार ब्रेक हुआ, ये क कुरे निती बताई गई है, एक सवाल आया है, नितिश गर का ट्विटर के सवाल पूछा है, एक साइड इंडस्रीज को लेकर सौ शेयर है, और 166 रुपे के दाम पर खरदारी है, क्या कि अजयर है, मुदित 166 पर खरदारी है, सौ शेयर है, और अभी दो फिलाल घाटा है, क्या कि अजयर है, तो इसलिए एक साइड इंडस्री से एक जिट करने की सला दे रहे है, लोवर साइड में हमें 165 सुपे तक की डाउंसेड एक साइड में नज़र आती है, तो यहां पर एक साइड को एक सिट करने की सला है, जी, तो एक सिट कर जाए, कोई भी तेजी मिले, लॉस कम हो, आप निकल जाए, यह ज़्यादा बहतर रहनीती आपके लिए रहेगी, लॉस के लॉट से 100 लॉट कर दे हैं सर बाव पे, और अभी मुझे लग रहा है कि वो उस दिनों से मैं देख रहा हूं, दो तीनों से, 84, 85, something, इसके आराउंड में, जो स्टॉक है वो घुम रहा है, तो अभी मुझे रहा है, तो अभी मुझे रहा है, आठ से नो रॉपे के आसपास का लॉस दिख रहा है उस पे, तो अब मुझे क्या करना चाहिए, जाना चाहरा था, क्या इसको होल्ड करूं? जे, मुझे तिनका सवाल एनार्मी भी यरिंग पर है, वैसे तो यह हाई लेवल से काफी तूटा, 220 रॉपे के हाईज होते तो है, वहाँ से 90 रॉपे आ चुका और अब एक दायरे में काम काज कर रहा है, काफी समय से, 11 रॉपे का लॉस इने रफली हो रहा है, क्या किया ज सब्सक्राइशन में एक हेड़िंग शोल्डर पैटर मनाया है, उसका ब्रेकडाउन आज के सेशन में हुआ है, 200 रॉपे के नीचे काउंटर फिसल गया है, और जो अरलियर सपोर्ट था उसको भी इस काउंटर में ब्रेक कर दिया, तो चार्ट पर अभी डीप करेक्शन आ स सकते हैं, लेकिन एनार्वी पैरिंग से एक्जिट करने की सलाओ, जी, यहां से निकले, इनफी, विप्रो और टीसी, यह तीन विकल बताए गये हैं, आप यहां पर दाव लगा सकते हैं, वैसे भी मध्यम से लंबी अवदी के लिए अच्छे ऑप्शन के तोर पर दिखाई पढ़ रहे हैं, आप उसलिहां से इस पोजिशन को देखें, इसके राव एक सवाल फेस्बुक के जरीए भी आया है, सवाल है सचिन चोहान का ग्रीव स्कॉटन को लेकर इने सवाल पूछा है, 81 रुपे के दाम पर खरदार, यह 1100 शियर है, क्या किया जाए मुदित इसलिए यहां पर होल्ड करने की सला है, वीक्ली चार्ट्स पर अर्लियर सपोड 75 पर निकल कर आ रहा है, तो एक चीज़ किलियर करूँगा, 75 रुपे के साथ आप होल्ड करके चलेंगे, और रिसेंटली जो स्विंग है ता वो करीब 91 का था, 91 से इस काउंटर में जो करेक् 25 के स्टॉप रुपे के चलेंगे, पाउसबक में एक आउंटर 85 से 88 तक के अपसाइड मूफ देखा सकता है, सचिन जी बने रहे हैं, रहनीती अई बताई गई है, 85 से 90 रुपे तक की चार्ट देखने को मिल सकती है, 85 रुपे के आसपास, तो आप बने रहे हैं वही आपके 6,000 डीलिंग शेर, बड़ी कौंटिटी में इनने शेर ख़ीद रखे हैं, डीलिंग के 133 रुपे के दाम पर, 26 रुपे पर शेर अगाटा है, स्टोरी तो इसके साथ ठीक है, जैसे ऐसे 5G के एक्सपैंशन हो रहा है, इस कंपनी के नंबर्स भी ठीक हो जाएंगे, पुरान चार्ट्स देखते हैं तो 50 रुपे के असपस yearly लूप बनाया, उसके बाद सिंगल स्विंग में इस काउंटर में 135 रुपे तक के upset mood देखने को मिले, इसनी तेजी के बाद एक healthy correction due होता है, और उसी तरह का healthy correction चार्ट्स पर अभी नदर आ रहा है, तो जब तक ये चार्ट्स को average कर सकते हैं, bounce back क्या से देखने को मिल सकता है, 120 से 122 तक का bounce back नदर आता है, 100 रुपे के stop loss के साथ hold करने की भी सला है, नया भी निवेश कर सकते हैं जी, तो आप बनी रहें, आपके लिए रहनीती है रिखा जी, और अगर नीचे के दाम पर मिले तो आप और खरदारी, अगर आपकी pocket allow करें तो आप कर सकती हैं, लेकिन फिलहार के लिए आप बनी रहें, stop loss 101 का crucial ये आप रखिएगा, सौरब धवन का एक सवाल लौर आया है फेस्बुक के जरी है, SBA cards को लेकर, क्या रहा रखते हैं, मुदित आप SBA card, कफी लंबा consolidation, फिल बैक और अब नए लेविल्स ने टच्च मी किये, अभी तो मुनाफ़ा है ने 300 पर शेयर के आसपास का, क्या किये जैस में, उनकी खरदारी शाद IPO के आसपास की है, क्या करें बनाया, एक bullish pennant battle बनाया, जिसके breakout के पास ये counter आज गया था, लेकिन उपर से market के supply के चलते वो breakout नहीं नजर आया, लेकिन volume जिस तरह के बने हुआ, चार्ट स्ट्चर अभी जिस तरह का बना हुआ है, इसमें 900 रुपे तक के अपसर नजर आते हैं, तो बिल्कुल यहां पर hold दगने की सलाइ 900 रुपे के टार्गेट के लिए स्टॉप ल़स रहेगा 770 का तो 770 के स्टाप लॉस और 900 रुपे के टागेट के लिए आप बने रहे हैं वही आपके लिए ज्यादा बितर रहेगा दिल्ली चलते हैं हमाई साथ रवी जी मौझूद है वहाँ से रवी जी नवशकार क्या सवाल आपका पूछिए है तर मेरे पास सिक्स कॉंटिटी है काफी हाइर बाइं प्रेप्राइब किया था मैंने 3290 जी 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 जो जानना चाहता हूं कि क्या मैं उसे अभी एड कर सकता हूं अभरेज कर सकता हूं या एक्जेट करना ठीक रहे का मेरे लिए इन फ्यूचर इसकोप लॉंटरम के लिए क्ल जे एक साइकलिकल स्टॉक में इंटर करा है इनों ने और एक साइकल का जो अपवर्ट साइट था वहाँ पे इनों ने एंटर किया उसके बाद इस शेयर काफी समय से नीचे ही काम काच कर रहा है एची जी काफी सवाल आते हैं 4500 रुपे के दाम से खरदारी हुई होई होती सीने जार पते पैंतालिस सो पाचार जार कि अब यह क्या करें चेशेयर हैं 3292 बत्तिस सो तेतिस वाड़ी है क्या किया जाए सुभी पहले एक चीज करूंगा जब भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं या कुल भी ट्रेड लेते हैं तो एक स्टॉप लोस जरूर मैंड में होता है एक फिक्स इस्टॉप लोस जरूर ले लिजे और अगर इस्टॉप लोस कटता है तो आप पोजिशन को एक्जेट कीजिए अब बात करते हैं मुविंग एवरिजिस के नीचे एक गाउंटर ट्रेड हो रहा है और जैसे थोड़ा सा बाउंस जाता है उपर से सब्लाइस काउंटर में देखने को मिलती है तो मेरा ऐसा मानना है जो भी नुक्सान आपको हो रहा है आप दिल पर पत्था रखकर एक बार अपने लॉस को कर लीजिए और ड्यूरिंग दा शो और्डेडी में तीन गाउंटर सजेस्ट कर चुगा हूं एच्सियल विपरो इंफोसेज और टीसेएफ इन चार स्टॉक्स में से आप कहीं भी निवेश कर सकते हैं जहां पर अच्छे मुनाफिक की उमीद है जी तो रवी जी काफी मुश्किल है एक विकल्प ये भी हो सकता है कि आप निया निवेश उन में करें और इनको अपने साथ बनाया रखें कोई भी तेजी मिले लॉस कम हो आप वहाँ पर निकल जाएं ये ज़्यादा बहतर रहेगा क्योंकि इतना बड़ा लॉस एक बार कमपनी के साथ रहें वड़ी जाद अची रहनीती होती है खालुच शेक्स आपने फेस्बूप एक सवाल बेजा है उनका सवाल है सुदर्शन केमिकल पर सौ शेयर चार्सों पचास पर गदाम पर एक साल का नजरिया अच्छी कमपनी है बहुत पुरानी हिस्ट्री है क्या क लगता है इस काउंटर में यहां से बाउंस बैग देखना को मिलेगा बिल्कुल यहां पर होल्ड करने की सलाय स्टॉप लॉस देंगे चार्सों एक किस का बाउंस बैग में पहला टार्गेट चार्सों सत्तर का होगा उसके बाद इसकांटर मां पांस सो दस तक कि कि कंपनी हैं और अच्छे नंबर्स है इसके तो उससाब से आप इसमें बने भी रह सकते हैं उसकार पढ़िए का जरूर खैर अब मैं साथ जगदीश मौजूद हैं भटिंडा से जगदीश जी नमस्कार क्या सवाल आपका पूचिए लवकार जी मेरे चार याशे रही बहुत पुरानी हिस्ट्री तो इसकी नहीं होगी 110 रुपे के भाव पर आ चुका है 130 पे इनुन की घरदारी है 20 पर घाटा है घाटा बड़ा है क्या किया जाए मैक्स हेल्थ केर को यहां पर होल्ड करने की सला दे रहे हैं बिलकुर यह बहुत ज्यादा चार्ट इस्ट्रक्चर नहीं है लेकिन जिस तरह की ट्रेटिंग एक्टिविटी अभी तक नदर आई है उसलिए लग रहा है इस काउंटर में यहां से कुछ बाउंस बैक देखने को मिलेगी अलफिलाल 104 के स्टॉप लॉस के साथ पोल करने की सला है तो जगदीशी आपके लिए राई है कि आप बने रह सकते हैं इसके अंदर और 104 रुपे का स्टॉप लॉस यहां पर मेंटेन करें बहुत पुरानी हिस्ट्री नहीं है तो नंबर्स पहले आ जाने दीजि क्या किया मुदेत इन दोनों स्टॉक्स में आपने संफार्मा की बात करें बिल्कुल संफार्मा का भी स्ट्रेक्चर पूरी तरह से से अल्मुस्ट एल्ली हाई के पास इस काउंटर में सप्लाय देखने को मिला है लेकिन चार्ट पर सारे इंपोर्टेंट मुदिंग एवरेजिस के साथ ऊपर ही एट काउंटर है रहे हैं यह आपको रहनी नीती बताएगे संफार्मा के मद्य नजर गुर्गाओं चलते हैं वैबर जी हमाँसाद मौजूद है वैबर जी पूचिए अपना सवाल साथ सो शेयर हैं मिर्जा इंटरनेशनल के अगरेट आपको देएता हूं कि यूके के साथ सतर परसेंट या सी परसेंट जूते जो हैं मिर्जा इंटरनेशनल के ही पहनाए जाते हैं महाँ पर बहुत बड़ा मार्केट शेयर यहाँ पर ओन करते हैं कानपूर भी इस कंपनी है मिर्जा इंटरनेशनल साथ रुपे के दाम पर खरदारी है साथ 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 सो शेयर इनके पास है क्यावन रुपे आ चुका है नौ रुपे पर शेयर घाटा है यानि कि मोर और लेस बारा पंदरा परिशन लॉस कर रहे हैं क्या किया जाए संजी होल कनने की सला दे रहे हैं मार्च लास्ट में इस कंपर में लिवर्सल केंडल बनाया था वहीं से इंडीकेशन था कि इस कंपर में तेजी बनेगी और उसके बाद लगाता है यए कंटर हाय है हायर लोगbell में डिए होता हुआ हुर नजर की तरब ये काउंटर साथ रुपे तक के लेविस दिखा सकता है बोल्ड करने की सला है इस्टिक्ट स्टॉप लॉस रहेगा 48 का 48 का स्टॉप लॉस बने रहे और अगर फुरसत मिले आपको तो आप वेभवजी इस कंपनी के पढ़िएगा जरूर बहुत अच्छी कंपनी है SME प्लेटफॉर्म से में प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म पर आई है कलंबे अंतरालते ट्रेड करने के बाद और इंडिया की जो चार पांच बड़े नाम फुट्वेर में आते हैं उसमें इसका नाम शुमार है आप इसके बारे हैं पढ़िएगा और इंवेस्ट करे रह है दोनों ने ही शेर साड़े ग्यारा और बारा रुपे की रेंज में खर्डारी कर रखी है क्या किया जाए बहुत चर्चा में रहा छे रुपे से बारा रुपे हुआ तेरा रुपे हुआ वहा सप्लाई आ गई और उसके बाद शेर टूड़ गया अब एक डेड़र सब्सक्राइब कर देंगे क्योंकि इस्ट्रक्चर पॉजिटिव बना हुआ इक इनवर्टे डेडि शोल्डर पैटन बना हुआ है उसका ब्रेक आउट जरू कलपर्सों की सेशन में देखने को मिला था लेकिन उपर से होल्ड नहीं हुआ है लेकिन अभी इस तरह के स्टॉप लॉस मेंटेन करें और खबरों पर नजर रखें क्योंकि बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है बहुत साई खबरे आती हैं उस लिहाज से इसके अंदर आप रहनीती बना सकते हैं एक सवाल जमीर साब ने पूचा है दोहा कतर से सवाल आया है ट्विटर के जरीयर न नीचे के दाम पर मिले क्या करें इसमें जब इस तरह के इन्वेंस्मेंट को रेटन देता है तो वहां पर हमें होड़ करना ही सबसे अच्छी समझदारी होती है और दूसी चीज़ एक स्टॉप लॉस माइंड में होना चीए और दूसी चीज जैसे जैसे स्टॉक में अगर स्टॉप लॉस को ट्रेल करके चल सकते हैं अभी जिस तरह के चार्ट बने हो है उसलिए एक सो रुपे के स्टॉप लॉस के साथ आप फोल्ड करके चलेंगे इस टॉक का चार्ट स्टॉक्चर पॉजिव है यह कांटर अपसेंड मूव दिखाएगा और जैसे जैसे इस की है 620 की 14 रुपे के दाम पर अब प्रीमियम तो आल्मॉस वाइप आउट होगे जिस तरह का फॉल स्टॉक में आया है क्या करें मुदित एच्जिएफसी लाइफ में मैं देख रहा हूँ पुछले एक हफ्चे से लोवर लेवल से अच्छा बांस बैक देखा रही है हम स्टॉक में डीप करेक्शन देखनेों को मिला जरूर एरली हाइस है लेकिन एक डाउनवर्ड स्लोपिंग रेस्टरेंस लाइन का ब्रेक आउट नजर आया और अभी ब्र शुक्रिया है तो शहाद आपके प्रभ्यम बढ़ते वर दिखाई पड़े हैं मुदित आपका माय सब मौधूद रहने के लिए सबी सात सव दर्शों के सवालों के जवाब और बजार बाचीत करने के लिए कोई डिस्केमर आप देना चाहेंगे? तो मिल जो भी stok आज आपने शो में डिसकेस किये उस मैंसे किछी भी stok में मेरी कोई personal holding नहीं है पर similar lines पर अपनी company के clients के साथ अपने view share झाल झाल